Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस आज मैं आपके साथ दो स्टॉक डिस्कस करने वाला हूं जिसमें कि ये स्टॉक काफ़ी अच्छी डिविडेंड भी प्रोवाइड करा रही है। तो इसमें एक अच्छी प्रॉफिट बनाई जा सकती है, स्टॉक में काफ़ी अच्छी मूवमेंट नजर आ रहे हैं। तो गाइस आप चार्ट एनालाइज एक बार ज़रूर करें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई या सेल करें। तो गाइस मैं आपको एक बार बता दूँ कि मैं यहाँ पे कोई बाई सेल का रिकमेंडेशन आपको नहीं कर रहा, आपको अपनी एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई और सेल करनी है। मैं आपको बस एक नॉलेज पर्पज़ के लिए वीडियो लेकर आया हूँ और अपनी एनालिसिस के साथ अनुसार आपको ये स्टॉक दे रहा हूँ कि अगर आप बाई करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये स्टॉक्स आपके लिए बेटर हो सकती है, काफ़ी अच्छी प्रॉफिट इसमें आप बना सकते हैं। तो गाइज़ आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें और अगर ये बेटर लगे तो आप हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो गाइज़ अगर आप इसी तरह के पर्सनल स्टॉक्स चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram Channel का लिंक दे रखा है और उधर एक WhatsApp नंबर भी दे रखा है। अगर आपको कोई पर्सनल मैसेज करना हो तो आप वहाँ हमें मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए उससे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियो जो मैं आपके लिए रेगुलर लेकर आते रहता हूं वो सबसे पहले आपको मिलते रहेंगे। तो आइए चलते हैं वो कौन सा स्टॉक है जानते हैं उसके बारे में। तो गाइज जिस स्टॉक के बारे में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ उस स्टॉक का नाम है विडली रेस्टोरेंट्स लिमिटेड। अगर प्राइस की बात करें, इसकी अगर प्राइस देखेगा इस तो आप देख सकते हैं 87.7 रुपीज़ पे ये ट्रेड कर रही है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में minus four point eight eight percent की गिरावट नजर आ रही है, यानी कि स्टॉक जो है और थोड़ी सस्ती होती नजर आ रही है। तो गाइस एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इसमें बन सकती है, तो आपको इसमें फोकस बना सकते हैं आप इसमें एक अच्छी बाइंग के लिए। आगे बढ़ेगा तो देख सकते हैं ये जो है इनकॉर्पोरेट 2007 में हुई। इसकी मार्केट कैप देखें तो गाइस ये जो है 95 करोड़ रुपीस की देखने को मिल रही है। ये स्टॉक जो है बीएसई में ट्रेड करती है। इसकी करंट प्राइस अगर हाई प्राइस की बात की जाए तो आप देखते हैं हाई प्राइस जो रही है 52 वीक अंडर हाई 116 का और 52 वीक अंडर लो देखें तो 33 रुपीज़ का देखने को मिल रहा है, यानी कि एक अच्छी खासी जो है टारगेट यहाँ पे देखने को मिल रही है। अगर जिस तरह से गिरावट के बाद अगर ये मूवमेंट शुरू होता है तो 116 तक का एक टारगेट अच्छी खासी यहाँ पे बनती नजर आ रही है। डिविडेंड की बात करें तो ये स्टॉक जो है 35.4% की डिविडेंड प्रोवाइड करा रही है। इसकी अगर प्रॉफिट ग्रोथ भी देखें तो 94.8% की प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ आप देख सकते हैं 59.6% की देखने को मिल रही है। इस स्टॉक में अगर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर्स होल्डिंग 67.3% की और यहाँ पे पब्लिक होल्डिंग जो है 32.7% की नजर आ रही है। इसमें देख सकते हैं गाइस स्टॉक पी जो कि 50.8 की और इंडस्ट्री पी से कंपेयर किया जाता है जो कि 39.5 की नज़र आ रही है। इससे आपको स्टॉक थोड़ा ओवर वैल्यूड देखने को मिल रहा है। तो गाइस इसमें फोकस बनाई जा सकती है। स्टॉक की आर ओ सी देखें तो 18.4% की, आर ओ सी देखें तो 14.2% की, जो कि काफ़ी बेटर मानी जाती है। साथ ही साथ इसकी फेस वैल्यू भी देखा जाए तो गाइस टेन रुपीज़ की नज़र आ रही है। तो गाइस फेस वैल्यू के अनुसार अगर कहें तो इसमें स्प्लिट के चांसेस काफ़ी क्लियर नज़र आ रहा है। इस स्टॉक की अगर बात करें डेट की तो कंपनी के ऊपर 2.38 करोड़ रुपीज़ की अगर यहाँ पे डेट है कंपनी के ऊपर और इसने पिछले लास्ट ईयर में 0.54 करोड़ यानी कि 54 लाख रुपीज़ का जो है डिविडेंड प्रोवाइड किया है। इसकी अगर प्लेस परसेंटेज को देखें तो ज़ीरो नज़र आ रहा है, जो कि काफ़ी बेटर मानी जाती है। तो गाइस फंडामेंटली कहें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टॉक देखने को मिल रहा है। आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और इसे वॉच करते रहें, मौका मिलते ही आप इसे बाइंग कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने दूसरे स्टॉक की तरफ, जिसमें कि क्या पोटेंशियल बन रहे हैं वो भी जानते हैं।
तो गाइस जिस स्टॉक के बारे में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ उस सेकंड स्टॉक का नाम है नवनीत एजुकेशन लिमिटेड। गाइस आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं। इसकी अगर प्राइस की बात करें तो वन हंड्रेड फोर्टी एट रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसमें भी जो है minus three point one five percent की गिरावट नजर आई है, यानी कि इसमें भी काफ़ी अच्छी चांसेस मिल रही है बाइंग के लिए थोड़ी गिरावट के साथ साथ। स्टॉक की बात करें तो ये B S E N S E दोनों में ट्रेड करता है। स्टॉक का मार्केट कैप आप देख सकते हैं three thousand three hundred forty three crore rupees की नजर आ रही है। फिफ्टी टू वीक अंडर हाई जो नजर आ रहा है वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का और फिफ्टी टू वीक लो देख सकते हैं एटी एट रुपीज़ की देखने को मिल रही है, काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। इसकी अगर बात करें इस डिविडेंड की तो गाइस ये जो है डिविडेंड पे आउट जो कर रही है twenty eight point eight percent की देखने को मिल रही है, यानी कि अगर डिविडेंड यील्ड देखा जाए तो one point seven five percent की जो है इसकी डिविडेंड यील्ड नज़र आ रही है। स्टॉक की अगर आर ओ सी और आर ओ ई की बात की जाए इस तो आप देख सकते हैं आर ओ सी जो कि नाइनटीन पॉइंट फोर परसेंट की, आर ओ ई जो कि फिफ्टीन परसेंट की देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी बेटर मानी जाती है। इसकी अगर स्टॉक पी की बात करें तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट फोर की नज़र आ रही है, जो कि इंडस्ट्री पी थर्टी पॉइंट फाइव से कम है, यानी कि स्टॉक अंडर वैल्यूड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बट अगर बुक वैल्यू के अनुसार देखा जाए तो गाइस आपको ये स्टॉक थोड़ी ओवर वैल्यूड ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है, इसकी प्राइस जो है थोड़ी ऊपर देखने को मिल रही है। तो इसमें आपको फोकस बनानी होगी, आपको यहाँ पे अपनी एनालिसिस ज़रूर करें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई करें। लेकिन गाइस अगर कहा जाए तो जिस अनुसार से ये प्राइस ट्रेड कर रहा है, जिस तरह से इसकी फिफ्टी टू वीक हाई रही है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है इसमें आपको। इसकी प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो sixty three point three percent की देखने को मिल रही है, एफ I holding three point five four percent की, डी आई होल्डिंग twelve point four percent की और पब्लिक होल्डिंग देखें तो ट्वेंटी पॉइंट सेवन परसेंट की होल्डिंग बनाते नजर आ रहे हैं, यानी कि इस सभी के पास काफ़ी अच्छी होल्डिंग देखने को मिल रही है इस स्टॉक। अगर कंपनी के ऊपर डेट की बात की जाए तो गाइस आप कंपनी के ऊपर डेट देख सकते हैं फोर्टी सेवन पॉइंट सिक्स करोड़ के के ऊपर जो है कंपनी के पास आपको यहाँ पे डेट देखने को मिल रहा है। अगर बात करें कंपनी के ने डिविडेंड कितना दिया है तो गाइस पिछले लास्ट ईयर में fifty eight point eight crore rupees की डिविडेंड इसने प्रोवाइड की है। कंपनी की प्लस परसेंटेज जीरो नजर आ रही है, जो कि काफ़ी बेटर मानी जाती है। तो गाइस यहाँ पे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक ये भी देखने को मिल रहे हैं, इसमें बाइंग की जा सकती है, काफ़ी अच्छी प्राइस पे ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। फिलहाल इसकी प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ी निगेटिव नजर आ रही है और सेल्स ग्रोथ जो है nine point six one percent की जो है यहाँ पे सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रहे हैं। तो गाइस काफ़ी अच्छी पॉइंट्स बनते नजर आ रहे हैं, ये आपको इसमें बाइंग कर सकते हैं, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है। बाइंग के बाद एक बड़ी प्रॉफिट इसमें बनाई जा सकती है। तो आपको इसमें फोकस बना के रखना है, आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड करें और एनालाइज करते रहें, जैसे ही मौका मिले आप इसे बाई करें। मैं आपको गाइस बता दूं कि मैं यहाँ पे कोई बाई सेल का रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, आपको अपनी एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई और सेल करनी है। और अगर आपको बाई चांस इस स्टॉक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन रहे तो आप हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you so much guys, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.